So hey my friends welcome. So आज के इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, ये सिक्स की NCERT है जिसमें हम पहला चैप्टर कवर करेंगे what where how and when. Introduction chapter है, तो हम ये सारी चीज़ें देखेंगे आज। देखिए सबसे पहले रशीदा का क्वेश्चन क्या है, रशीदा क्वेश्चन क्या है यहाँ पे वो देख लेते हैं कि Rashida sat reading the newspaper. Okay, Rashida बैठी हुई थी न्यूज़पेपर पढ़ते हुए। Suddenly her eyes fell on a small headline, उसकी नज़र पड़ी एक छोटे से हेडलाइन पे, 100 years ago. How she wondered, okay 100 years ago मतलब 100 साल पहले, तो वो मतलब चौंक गई कि she wondered could anyone know that could anyone know what had happened so many years ago, कि कोई क्या जान सकता है कि इतने सालों पहले क्या हुआ था। तो ये क्वेश्चन था और ये क्वेश्चन के जरिए इस चैप्टर में एक इंटरेस्ट लाने की कोशिश की गई बच्चों के लिए। तो आज हम देख लेते हैं कि ये चैप्टर बताना क्या चाहता है। तो सब में पहले हेडिंग क्या है, find out what happened. Okay, find out मतलब ढूंढना कि क्या हुआ। यस्टरडे कल, you could listen to the radio, watch television, read a newspaper. Last year, ask somebody who remember, who remembers. Okay, but what about long, long ago? Let us see how it can be done. मतलब अगर आपको कभी कुछ जानना है तो आप क्या कर सकते हैं, रेडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं, टीवी का, न्यूज़पेपर, मोबाइल का, इंटरनेट का, आप इजीली कोई भी चीज़ जान सकते हैं। अगर कोई साल पहले की बातें जानना है, यहाँ पे आपने कोई चीज़ रिकॉर्ड ही नहीं की है, तो आप किसी जानने वाले को पूछ सकते हैं। लेकिन क्या अगर बहुत सालों पहले कोई चीज़ गुजर चुकी है, हो चुकी है, तो क्या उसे भी जाना जा सकता है? ये इस चैप्टर में बताने की कोशिश की है। What can we know about the past, हम पिछले वक्त के बारे में क्या जान सकते हैं, ये चीज़ के बारे में बताई गई। ओके, सो ये मैं जो चीज़ स्पीड बोल रहा हूँ इसलिए बोल रहा हूँ कि ये कुछ ज़्यादा हेवी चीज़ें नहीं है, मतलब रॉकेट वाली साइंस नहीं है, आपको आसानी से बातें समझ में आ जाएगी। Okay, there are several things we can find out. Okay, मतलब बहुत सारी चीज़ें जो हमें पता लगा सकते हैं। व्हाट पीपल एट, पीपल क्या खाते हैं, ओके, क्या खाए। व्हाट क्लोथ्स दे वोर, कौन से कपड़े पहने। Okay, the houses in which they live, कौन से घरों में रहे। We can find out about lives of hunters, herders, farmers, rulers, okay, merchants, priests, craftsperson, artists, artists, musicians, scientists and all. Okay, so ये हंटर्स क्या है जो शिकार करते हैं, हर्डर्स यानी जो बैल भेड़ बकरियां चलाते हैं उसे कहेंगे, फार्मर्स यानी आपको पता है शेतकरी वगैरह, किसान को कहेंगे, रूलर्स यानी किंग वगैरह, मर्चेंट्स यानी आज के जो बिजनेसमैन हम जिसे कहेंगे, प्रीस्ट यानी जो, जो पंडित लोग मौलवी लोग होते हैं वो, क्राफ्ट पर्सन जो हाथ से कारीगरी करते हैं, आर्टिस्ट, म्यूजिशियन, ये सारी चीज़ें उसी में आती है, साइंटिस्ट, जो भी चीज़ें थी वो हम उसका पता लगा सकते हैं। लेकिन कैसे वो भी इस भी मतलब आगे देखने वाले हैं हम। ओके, सो देखिए हमने यहाँ पे क्या क्या चीज़ें देखी, एट क्या खाते थे, हम पास में क्या क्या पता लगा सकते हैं वो हमें जानने को मिल रहा है यहाँ पे। तो पीपल क्या खाते थे वो हमने देखा, पीपल कौन से कपड़े पहनते थे वो हम जान सकते हैं, क्या पहनते थे, कहाँ रहते थे, ओके, उनका प्रोफेशन क्या था, ये सब जान सकते हैं। तो इस पैराग्राफ में वही बताने की कोशिश की है, तो आप इस तरीके से इसके बारे में नोट्स भी बना सकते हैं। ओके, फिर उसके बाद देखिए, उसके बाद है okay where did people live, people कहाँ रहते या फिर रहे इस तरीके से। Find the river Narmada on map one. अगर आपके पास बुक है या पीडीएफ है तो आप अपने मैप नीचे दिया हुआ है पेज वन पर, पेज टू पे, मैप वन पे, तो आप उससे देखिए और इस नर्मदा रिवर को फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए। Okay, people have lived along the banks of this river, यानी नर्मदा रिवर की बात हो रही है। ओके, यहाँ पे नर्मदा रिवर की बात हो रही है, अलॉन्ग बैंक्स ऑफ यानी बैंक, यानी हमारा जो बैंक में पैसे जमा करते हैं, यहाँ पे किनारे की बात हो रही है, बैंक के किनारे पे। Okay, of this river for several hundred thousand year. और पहले लोग नदी के बाजू क्यों रहते थे? क्योंकि पानी की अवेलेबिलिटी रहेगी तो सारी चीज़ें आसानी से होगी, जो भी उनकी ज़रूरियात है वो सारी चीज़ें पूरी होगी। Okay, some of the earliest people who lived here were skilled gatherers. Okay, जो यहाँ पे रहते थे नर्मदा नदी के बैंक के ऊपर जो रहते थे आस किनारे पे, तो वो स्किल गैदरर्स थे। गैदरर्स, गैदर के माने क्या होता है? गैदर के माने कोई चीज़ इकट्ठा करना, तो यहाँ पे इकट्ठा करने वाले, लेकिन इसका मतलब आगे आपको और समझ में आएगा। That is people who gather their food. Okay, समझ में आया गैदरर्स के माने क्या है? तो आप यहाँ पे गैदरर्स के माने लिख सकते हैं, जो आपको आगे history जब पढ़ोगे तो आपको आसानी से समझ में आएगा। गैदरर्स यानी हु गैदर द फूड, यानी जो फूड को कलेक्ट करता है, जमा करता है। Okay, they knew about the vast wealth of plants. Okay, just let me okay, तो यहाँ पे क्या है, they knew, they knew about the vast wealth of the plants. Okay, vast wealth of the plants यानी जो प्लांट्स का जखीरा, उनके अंदर क्या काबिलियत है, क्या चीज़ें वो किस तरीके से जड़ी बूटी के तौर पे काम आती थी, वो बोलना चाह रहा है। Okay, in the surroundings forest collected roots, fruits and other forest produce for their food. Okay, तो ये सारी चीज़ें इन्हों कलेक्ट करते थे, जैसे प्लांट्स वगैरह, फूड, रूट्स, उनकी जो रूट्स यानी जो तने होते हैं जिसे हम जड़ कहते हैं, ओके, फॉरेस्ट वाले, ओके, फ्रूट्स जो फल पौधे थे वो हम फल की बात कर रहे हैं यहाँ पे, okay, forest produce, okay, for their food, जो भी फॉरेस्ट से निकलती चीज़ें वो सारी चीज़ें ये इस्तेमाल करते थे। ओके, फिर उसके बाद देखिए, ओके, मैं थोड़ा सा नीचे ले लेता हूँ उसके। Okay, now, now find the Sulaiman and Kirthar hills to the north west. Okay, तो आपको ना यहाँ पे मैप दिया हुआ है, तो आपको ये सारी चीज़ें खुद से देखना है कि यहाँ पे सुलेमान दिखा है, ये किरथर दिया है, तो हम यहाँ पे इसकी बात कर रहे हो कि इससे पहले हमने नर्मदा नदी की बात कर रहे थे, तो आपको नर्मदा नदी यहाँ पे मिल जाएगी। तो इस तरीके से आपको देखना है मैप में कि ये जो बात कर रहा है वो किसकी बात कर रहा है, तो आपको आसानी से ये सारे चीज़ें समझ में आएंगी। ओके, ओके, सो यहाँ पे find out the Sulaiman and आप, मुझे लगा कि आपने ढूंढ लिया है। Okay, some of the areas पे women and man, okay, women and man यानी एक आदमी की बात नहीं कर रहे, सारे इंसानों की, सारे जो भी जितने भी आ, औरतें हैं मर्दे हैं उनकी बात कर रहे हो कि एक वुमन होता है इस वाला, ये वाला, यानी एक औरत की बात होती है, और एक मैन होता है ये वाला, यानी एक आदमी की बात होती है। लेकिन ये इसका प्लूरल है, यानी एक दो से ज़्यादा हो सकते हैं, हज़ार दो करोड़ कितने भी, और ये भी वुमन यानी दो से ज़्यादा हो सकते हैं, दो हज़ार दो करोड़ कितने भी हो सकते हैं। ओके, So first begin to grow crops okay तो यहाँ पे ये रीजन है ओके सुलेमान एंड किरथर हिल्स जहाँ पे लोगों ने पहले क्रॉप्स उगाना शुरू किया सच एज कौन से कौन से है? एक वीट है ओके और दूसरा है barley about 8000 years ago are located here so करीब 8000 मतलब 8000 8000 यानी 8000 साल पहले लोगों ने यहाँ पे वीट और बार्ले उगाना शुरू किया था okay people also begin rearing animals rearing यानी एनिमल्स को पालना ओके चराना वगैरह like sheep goat and cattle cattle यानी सारे किस्म के जानवर आ सकते हैं इसमें कि लिव विलेजेस ओके तो यहाँ पे आपको नोट्स क्या बना सकते हैं आपकी 8000 पहले इस तरीके से लिखना है 8000 पहले लोग कहाँ रहते थे, क्या करते थे, और 8000 साल पहले यहाँ पे प्रोफेशन लिखना है ओके प्रोफेशन में आप लिख सकते हैं rearing animals sheep like sheep goat and cattle and उनके प्रोफेशन था, और वहाँ पे लोकेशन के लिए एलओसी लिख देना है मतलब लोकेशन के लिए शॉर्ट फॉर्म और वहाँ पे लिख सकते हैं आप विलेज ओके तो विलेज और 8000 साल पहले क्या क्या करते थे? क्रॉप्स वगैरह उगाते थे बार्ले ओके ये तरीके से दे सकते हैं आप। तो ये ये सारी चीज़ें इस तरीके से आप नोट्स बना सकते हैं छोटे मोटे एरो वगैरह देके, ताकि आपको बार बार ये चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े ओके फिर देखिए agriculture develop okay I think I leave the line there Okay, now uh, look at the Garo Hills uh, to the northeast and the Vindhya, Vindhyas in the central India. आप ये गारो हिल्स की और किसकी Vindhya Vindhyas in the central India की बात कर रहा है तो अभी आपको गारो हिल्स ढूंढना होगा। यहाँ पे कहाँ है देख लीजिए ओके एक सेकंड ये काम क्यों नहीं कर ओके तो यहाँ पे गारो हिल्स आपको देखना है। तो यहाँ पे बात कर रहा है ये नर्मदा रिवर के ऊपर जो विंध्यास है उसी की बात हो रही है यहाँ पे। तो ये दो चीजें हैं यहाँ पे ओके सेंट्रल और नॉर्थ ईस्ट में क्या देखना है आपको? गारो हिल्स देखना है जो यहाँ पर है। Okay these were some of the other areas okay अब ये कुछ एरिया थे। पहले पहले पहला एरिया क्या था? सुलेमान एंड किरथर हिल्स का। अब दूसरा है एरिया गारो हिल्स का है और हमारा विंध्यास का। एग्रीकल्चर डेवलप जहाँ पे एग्रीकल्चर डेवलप पहले तो लोग वहाँ पे आठ हजार साल पहले ही क्रॉप्स उगाना शुरू करे थे बीट और बार्ले राइट वीट और बार्ले को। लेकिन यहाँ पे भी कुछ ऐसी चीजें थी जो हो रही थी। The places where rice was first grown are to the north of the Vindhyas okay so सब में पहले जहाँ चावल उगाए गए वो कौन सी थी? नॉर्थ ऑफ द विंध्यास यानी विंध्यास के नॉर्थ में। Trace the river Indus and its tributaries okay so आप रिवर इंडस आपको क्या सी है? इंडस रिवर ढूंढना है। और उसकी ट्रिब्यूटरी यानी आप समझिए ये इंडस रिवर तो इसकी ट्रिब्यूटरी ऐसी होगी ओके इसे हम ट्रिब्यूटरी कहेंगे। सो ये है tributary are smaller rivers that flow into a larger one मतलब ट्रिब्यूटरी क्या होती है? एक छोटी सी नदी होती है जो बड़े नदी में जाकर मिलती है। अबाउट फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड ईयर्स होगा। अभी हमने आठ आठ हजार साल पहले देखे थे, अब चार हजार सात सौ साल पहले की बात हो रही है। Some of the earliest cities flourish मतलब कुछ सिटी जो है फ्लोरिश हुई मतलब फली फूली वहाँ पे on the banks of these rivers कौन सी रिवर्स पे? जो हम इंडस रिवर की बात कर रहे हैं उसके ट्रिब्यूटरीज पर। फिर later about 2500 years ago cities develop on the banks of Ganga फिर बाद में 2000 इसके 2000 साल बाद मतलब 2500 साल बाद क्या हुआ? गंगा रिवर के ऊपर भी और इसके ट्रिब्यूटरीज पे भी सिटीज डेवलप होना शुरू हो गई। तो कि ये history ओके आप इस तरीके से लिख सकते हैं, आप इसे क्रोनोलॉजी ऑर्डर में ओके एक सेकंड।
ओके सब क्रोनोलॉजी ऑर्डर में भी लिख सकते हैं, जैसे एट थाउज़ेंड ईयर के बाद क्या हुआ, चार ऐसे चार साल चार मतलब चार हज़ार सात सौ साल पहले क्या हुआ था, दो हज़ार पाँच सौ साल पहले क्या, तो आप इसके बारे में ऐसा ऐसा लिख सकते हैं। अगर यूपीएससी ने पूछ दिया, इधर के उधर की चीज़ें पूछता रहता है यूपीएससी, अनप्रेडिक्टेबल है आपको पता है, कुछ भी उठाकर पूछता है, तो अब सिर्फ ध्यान में रखना है कि चीज़ें ऐसा नहीं कि आप मतलब पूरी चीज़ें इग्नोर ही कर रहे हैं, माइंड में रखना है कि हाँ ये भी चीज़ें हैं, वरना आप बाद में पछताओगे कि यार ये मैं पढ़ लेता था तो अच्छा होता। ओके, फिर अभी यहाँ पे क्या करना है हमें, locate the Ganga and its tributary call the Son. Okay, तो हमें अभी सोन रिवर है वो ढूंढना है, आप मैप में ढूंढ लीजिए। In ancient time the area along these rivers, यानी सोन एरिया की बात हो रही है, मतलब हम locate the Ganga and its tributaries called river, तो हमें गंगा और सोन रिवर की बात करिए, इसे सन भी पढ़ते हैं इंग्लिश में। Okay, along this river to the south of Ganga was known as Magadh. Okay, तो यहाँ पे क्या बात हो रही है एंशिएंट टाइम में, the area along with these rivers, यानी गंगा और सोन रिवर्स के to the south of Ganga, अब गंगा के साउथ में जो एरिया था उसे क्या कहते हैं, मगध कहते थे। साउथ में क्या एरिया का नाम क्या पड़ गया था उसका, मगध या Magadha. Now lying in the state of, अब कहाँ पर है वो, बिहार में। तो ये भी जोड़ियाँ लगाने के लिए पूछ सकता है कि मगध कौन से स्टेट से रिलेटेड है तुझे, तो ये आपको देखना है। Its rulers were very powerful, इसके जो रूलर्स थे, जो राजा थे, बहुत पावरफुल थे। Set up a large kingdom, okay, और उन्होंने बहुत ज़्यादा लार्ज किंगडम रजवाड़ा बना रखा था। Kingdoms were set up in other parts of the country as well, तो दूसरे पार्ट्स में भी हुए थे, किंगडम बनाए थे लोगों ने। Okay, throughout people travelled from one part of the subcontinent to the other another. Okay, मतलब थ्रू आउट मतलब यानी इस वक्त के दौरान लोगों ने ट्रैवल भी किया। ओके, एक सब कंट्री मतलब सब कंपनी हमारे कंट्री की बात हो रही है यहाँ पे, part of the subcontinent to another. Okay, the hills and high mountains including Himalayas, deserts, rivers and seas made journeys dangerous at times but never impossible. तो ये जो हिमालयस थे, जो हमारे पहाड़ है इतने बड़े बड़े, और डेजर्ट्स है, ओके, जो भी हमारे रेगिस्तान वगैरह होते हैं, रिवर्स है, नदियाँ, सीज, ये समंदर्स वगैरह, जर्नी ये बहुत ज़्यादा डेंजरस बना देते। लेकिन सो मैन एंड वुमेन, लेकिन ये इम्पॉसिबल नहीं थे, लेकिन लोगों ने सफ़र किया है। Man and women move in search of livelihood. अब पहले लोग क्यों जाते थे ये भी सवाल उठता है, तो पहले लोग क्यों जाते थे, यहाँ से आप क्वेश्चन लिख सकते थे कि पहले लोग ट्रैवल क्यों करते, तो आप लिख सकते हैं कि लिवलीहुड के लिए ट्रैवल कर सकते थे, जर्नी के लिए मतलब सफ़र के लिए, मतलब क्या, क्या कहेंगे उसे, इंजॉयमेंट के लिए जाते उस तरीके से कि as also to escape from natural disaster. Okay, ये दूसरा रीजन हो गया। पहला रीजन क्या हो गया, लिवलीहुड, तो हमारी ये नोट्स बन सकते हैं। दूसरा रीजन क्या हो गया, नेचुरल डिजास्टर हो गया। ओके, नेचुरल डिजास्टर मैं डी लिख दे रहा हूँ उसके यहाँ पे। ओके, लाइक फ्लड्स और ड्राउट्स, तो आप यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे लिख सकते हैं कि फ्लड्स एंड ड्राउट, ये भी लिख सकते हैं आप। Okay, sometimes men march in armies. Okay, और दूसरा क्या रीजन था कि आर्मी, यानी आर्मी मतलब जो जंग वगैरह होती थी, armies conquering others land. Okay, मतलब जीतने के लिए कि एक राजा ने बोला कि हमें वहां का लैंड जीतना है, तो लोग निकल जाते थे उसमें आर्मी में ज्वाइन होकर। Besides merchants travel okay with caravans और शिप्स, जो मर्चेंट्स है हमारे आज के बिजनेसमैन बोलेंगे हम, कारवा के साथ यानी काफिले के साथ। ओके, कारवा यानी क्या कहेंगे हम उसे कि बहुत सारे लोग एक साथ निकलते हैं ना, उसे हम कारवा कहेंगे।
और शिप्स और नाव के जरिए भी। Carrying valuable goods from place to place and religious teachers walk from village to village town to town stopping to offer instruction and advice on the religion. So आप लिख सकते हैं for the sake of spread of religion okay religion के स्प्रेड के लिए लोग निकलते थे। यहाँ पर रिलीजियस टीचर यानी प्रीस्ट वगैरह की बात हो रही है स्कॉलर्स की बात हो रही है okay finally some people perhaps travel driven by the spirit of adventure okay so चौथा रीजन यहाँ पे क्या हो गया एडवेंचर भी हो सक हो, होता है कि जैसे आज भी लोग भी वीडियो बना के निकल रहे तो आज का एडवेंचर हमारे लिए वो है पहले का वो था okay wanting to discover new and exciting places all this led to the sharing of ideas between people okay तो ओके सो ये क्या हुआ कि लोग यहाँ से वहाँ जा रहे थे तो ये किसके मतलब इसका रिजल्ट क्या निकला कि लोग आसपास के जो जो भी उनके थॉट्स थे उनके आसपास की एरिया की जो भी मालूमात थी तो एक दूसरे के साथ चीजें शेयर करते थे okay so why do people travel nowadays आज क्यों लोग ट्रैवल करते हैं? Map one once more okay आपको देखना है फिर से। Hills mountain seas form the natural frontiers of the subcontinent frontier यानी देखिए अगर आप हमारा ये देश है तो यहाँ पे अगर पहाड़ है और ये दूसरा देश है तो ये फ्रंटियर्स की तरह काम कर रहा है, एक वॉल की तरह काम कर रहा है ओके सो हिल्स माउंटेन सभी की बात हो रही है यहाँ पे। So while it was difficult to cross these frontiers, those who wanted, uh, okay, those who wanted could and did scale the, okay, those who wanted could, okay, यहाँ पे कॉमा होना चाहिए, could and did scale the mountains, okay, जो चाहते थे वो गए और मतलब माउंटेन्स को नापे भी इस तरीके से बोल सकते हैं। अब नापे यानी जाना की बात हो रही है यहाँ पे। फिर देखिए इसके बाद है एंड अक्रॉस द सीज और समंदर के आसपास भी गुजरे, मतलब गए उसके एतराफ बोलते हैं ना, यहाँ से जाना इधर से जाना, ये समंदर बीच में तो एतराफ जाना, उसके किनारे पर जाना, एक से एक किनारे से दूसरा। People from across the frontiers also came into the subcontinent and settled here. हमारे देश में भी लोग आए, हमारे देश से भी लोग गए, ये बोलना चाह रहा है। These movements of people enrich our culture और tradition, okay, cultural tradition. People have shared new ways of ca- uh, carving stone, composing music, and even cooking food for uh, food over several hundreds of years. So आप बोल सकते हैं कि ट्रैवल जो पीपल लोगों का आवन जावन है, आम मतलब लोग आ रहे हैं और जा रहे हैं, तो इसके क्या रिजल्ट्स हो सकते हैं, क्या आउटकम्स हो सकते हैं। तो क्या होगा कि जो एरिया का है वहाँ पे कल्चरल ट्रेडिशन एनरिच होगा, मतलब लोग क्या करेंगे अपने साथ जो भी चीज़ें वो दूसरे के साथ शेयर करेंगे, दूसरे कंट्री के साथ जो भी चीज़ें हैं। अब पहले तो हम आप, अब हमारे पास तो टेक्नोलॉजी, अगर कोई हमारे पास कंपनी आएगी, कंपनी हमारे साथ टेक्नोलॉजी शेयर करेगी, लेकिन पहले की टेक्नोलॉजी क्या थी, लोग स्टोन को कार्विंग स्टोन यानी स्टोन को जैसे तराशते हैं हम उसे कार्विंग स्टोन कहेंगे। कंपोजिंग म्यूजिक, म्यूजिक बनाना हो कि इवन कुकिंग फूड और फूड से रिलेटेड जो रेसिपी है वो भी लोग शेयर क्या करते थे, ये बोलना चाह रहा है इस पैराग्राफ में। ओके, फिर देखिए names of the land, okay मतलब जगहों के नाम, नेम्स ऑफ द लैंड यानी यहाँ पे जगहों के नाम की बात हो रही है। Two of the words we often use for our country are India and Bharat. दो हमारे दो ऐसे लफ्ज जो हमारे हमारे देश के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। The word India comes from the Indus, okay so हमारा जो इंडिया है किस किससे बना है, मतलब किससे आया है, इंडस से आया है। कॉल्ड सिंधु इन संस्कृत, और इंडस को ही क्या कहते हैं हम संस्कृत में, सिंधु कहते हैं। Okay Sindhu.
फिर इसके बाद find Iran and Greece in your atlas. Okay, आप, आपके पास एटलस बुक होगी तो ढूंढे ना तो गूगल मैप से आप ढूंढ सकते हैं। The Iranians and Greeks, okay, the Iranians and Greeks की बात हो रही है यहाँ पे, who came through the north west, okay, north west से आए थे। अगर हमारा देश ऐसा है, ओके, हम ऐसा दे, ओ, बहुत बेकार बन रहा है, ऐसा देश है समझ लीजिए। तो अब वेस्ट क्या ये होता है, तो नॉर्थ वेस्ट इधर की बात कर रहा है कि north west about 2500 years ago and were familiar with the Indus and call it the Hindus or the Indos, and the land to the east of the river was called the Indian. Uh, sorry, India. Okay, yeah, that's right. Familiar with the Indus and call it to the Hindus. तो इनके पास you know बोलने क्या लगे कि हिंदोस और इंडोस बोलने लगे, और जो भी ईस्ट का रीजन था रिवर के इस पास, सिंधु के ईस्ट के रिवर के साइड में, के सिंधु रिवर के ईस्ट साइड में क्या बोलने लगे, इंडिया बोलने लगे। Okay, so that's how we got the name India. The name Bharat was used for a group of people who live in the north west. तो जहाँ लोग नॉर्थ वेस्ट में रहते थे उसके लिए ये भारत पीपल इस्तेमाल, ओके, भारत का वर्ड का इस्तेमाल किया जाता था। Who are mention in Rigveda. Okay, Rigveda, the earliest composition in Sanskrit dated to about 3500 years ago. Later it was used for the country. Okay, so ये चीज़ें थी पहले ऋग्वेदा में इसका इस्तेमाल हुआ है। अब मैं इधर की चीज़ें नहीं पढ़ रहा हूँ, हम, आ, मुझे नहीं लगता कि, आ, ओके देख लीजिए, अगर आपको नहीं आता तो मुझे कमेंट करें, हम इसे अलग से ही वीडियो में बना देंगे। Find out about the past, okay, मतलब पास्ट के बारे में जानना। There are several ways of finding out about the past. One is to search for the re-, uh, okay, search for or read books, okay, that were written long ago. तो पहले हम history को किस तरीके से जान सकते हैं, पहले तो हम सर्च कर सकते हैं और दूसरा पढ़ सकते हैं उसके बारे में। ओके, अब जो बहुत पहले लिखी जा चुकी है। These are called manu-, manuscripts, okay, manuscript because they were written by hand. अब यहाँ पे आपको नोट्स क्या बनाना है कि मनुस्क्रिप्ट किसे कहते हैं, तो जो हाथ से लिखी हुई होती है। This comes from the Latin word manu meaning hand. Okay, तो मनु वर्ड के माने क्या है, लैटिन वर्ड है ये और इसके माने है hand. These were usually written on palm leaf. Okay, palm leaf पर लिखा जाता था। किसका इस्तेमाल किया जाता, पाम लीफ का। और on the specially prepare bark of tree. Bark of tree क्या होता है, जो भी हम झाल कहते हैं जिसे, जैसा हमारा झाड़ है तो हम इसे थोड़ा सा कुरेद के निकालेंगे तो बार्क ऑफ ट्री होगा। As the birch, okay, known as जिसे बर्च कहा जाता था, which grows in the Himalaya, जो हिमालय में उगा करते थे, इस तरीके से बोल सकते हैं। ओके, फिर देखिए, over the years many manuscripts were eaten away by insects, some were destroyed, okay, eaten away by insects and some were destroyed, but many have survived. Okay, वक्त के साथ क्या हुआ, सालों के साथ क्या हुआ, वक्त गुजरने के साथ, साल गुजरने के साथ जो मनुस्क्रिप्ट थी वो खा, कोई कीड़ों ने खा लिए, कहीं डिस्ट्रॉय हो गए, मतलब जो भी फ्लड वगैरह आ रहे हैं, ड्रॉट वगैरह आ रहे हैं, कभी जल रहे हैं, कुछ हो रहा है, कभी दब जा रहे हैं, ज़मीन में गल रहे हैं, ये चीज़ें, लेकिन कुछ सर्वाइव भी करी, कुछ बच भी गई। Often preserve in temples, okay, ज़्यादातर टेम्पल्स में, मोनास्ट्रीज में से सेव किया जाता था, बचा के रखा जा सकता। These book deal with all kinds of subjects, okay, तो ये बुक में ऐसा क्या था, इस बुक में था रिलीजियस बिलीफ्स थे, इसके प्रैक्टिसेस थे, एंड लिव्स ऑफ किंगडम, किस तरीके से लाइव्स ऑफ किंगडम, जो भी जो किंग किस तरह से रहा, रहा करते थे, मेडिसिन एंड साइंस, जड़ी बूटियों के बारे में। Besides there were एपिक्स, पोएम्स, प्लेज, जो भी हीरोइक चीजें होती है, epics, poems, plays, many of this were written in Sanskrit. Okay, तो इसकी लैंग्वेज क्या थी? मैनुस्क्रिप्ट्स की आप बोल सकते हैं कि संस्कृति। अदर वर्ड इन प्राकृतिक, प्राकृतिक वाली language use for ordinary people and okay Tamil. तो यहाँ पे कौन सी लैंग्वेज यूज करी? संस्कृत यूज हुई, प्राकृतिक लैंग्वेज जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं, रीजनल लैंग्वेज, वर्नाकुलर लैंग्वेज, इस तरीके से। ओके, जैसे आप अभी इंग्लिश बोल रहे हैं समझ लीजिए, और हमारी अभी यहाँ, यहाँ पे हिंदी है, तो लोग इंग्लिश में भी लिख रहे थे। ओके, कहीं गलत तो नहीं हो गया, चले हिंदी मान लेते हैं, और मेरी स्टेट की है मराठी, तो मैं मराठी में लिख रहा हूँ, इस तरीके से बोलेगी कि प्राकृतिक लैंग्वेज मराठी होगी। और ये जो संस्कृत है हमारी यूनिवर्सल मतलब ग्लोबल लैंग्वेज, मतलब आ, इंडिया के लेवल के लिए बोल रहा हूँ मैं, ओके, पूरे देश के लिए नहीं। फिर उसके बाद we can also study inscription. Okay, so हमने पहले क्या पढ़े? पहले मनुस्क्रिप्ट पढ़े, आप पढ़ रहे हैं inscription. These are writings on relatively hard surfaces. Okay, तो ये आपके लिए कीवर्ड है, हार्ड सरफेसेस। क्या आप बोल सकते हैं कि मनुस्क्रिप्ट क्या था? पाम ट्रीज पे था, जो आसानी से खराब हो सकती है, लेकिन हार्ड सरफेस नहीं होगी, जैसे पत्थर वगैरह, सच एज स्टोन और मेटल, तो ये जल्दी से गलेगे नहीं, सड़ेगे नहीं। Kings got their orders inscribed, okay, so that people could see, read और ओबे देम। तो पहले के रागा, राजा लोग क्या करते थे, इस तरीके के पत्थर पे उन्होंने अपने जो भी ऑर्डर्स है वो इंस्क्राइब करते थे। इंस्क्राइब यानी लिखवा ले लेते थे, ऐसे मतलब तराश कर समझ लीजिए, इंस्क्राइब यानी उस तरीके से, और ऑर्डर के लोग उसे पढ़े और ऑर्डर को माने। There are other kinds of inscription as well, okay, where men and women including kings and queens recorded what they did. For example, kings of often kept records of victories in battle. So इस तरीके का ये एक था कि लोग ऑर्डर देते थे, और दूसरा खुद की जो पर्सनल चीजें हैं, मतलब किस तरीके से हमने कोई चीज जीती है, हारी है, वो भी किंग्स वगैरह लिखा करते थे। तो ये बोलने का मतलब है यहाँ पे। Okay, can you think of the advantage of the writing on a hard surface and what could have been the difficulties? So आप यहाँ सोचना है कि इस तरीके से जो लिखा गया इसमें क्या डिफिकल्टीज आती थी और इसके एडवांटेजेस क्या थे। ओके, वैसे यहाँ पे लिखा हुआ होगा, टेंशन ना ले। Okay, there were many other things that were made and used in the past. Okay, बहुत सी ऐसी भी चीजें जो पास्ट में बनाई गई थी और इस्तेमाल की गई थी। Those who study this object are called archaeologist. तो ये हमारा कीवर्ड है। क्या है कीवर्ड? कि जो पास्ट की स्टडी करता है, जो भी चीजों की स्टडी करता है, उसे आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं। They study the remains of buildings made of stone, bricks. Remains of buildings यानी जो भी अब बिल्डिंग अगर टूट गई तो जो बच जा रहा है उसे हम रिमेन्स कहेंगे। ओके, तो उसके जो स्टोन्स ब्रिक है वो स्टडी करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट। पेंटिंग्स एंड स्कल्पचर, ये भी चीजें स्टडी करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट की, जानते हैं कि क्या हुआ था किस तरीके से। They also explore and excavate, okay, excavate dig under the surface of the earth. Excavate यानी आ, मतलब गड़े मुर्दे उखाड़ना, इस तरीके से कहेंगे। To find tools, weapons, pots, pans, ornaments and coins. ये सारी चीजें कि ये जो भी वेपन से हथियार है, पॉट्स से मटके वगैरह जो भी इस्तेमाल होते थे, पैंस वगैरह, ऑर्नामेंट जो भी चीजें लोग पहनते थे इस तरीके से, ओके, कॉइन्स वगैरह, ये निकालने के लिए उन्हें गड़े मुर्दे उखाड़ना पड़ता था, मतलब जमीन को खोदना पड़ता था। Some of these objects may be made of stone कुछ पत्थर के बने हो सकते थे, कुछ हड्डी हड्डियों के बने हो सकते थे बोन यानी बैक क्ले यानी बेक क्ले जिसे हम भून कर जो चिकड़ को, चिकड़ क्ले यानी चिकड़ को वो कहते हैं कीचड़ को जैसे ओके तो ये ये भी हो इस्तेमाल किया जा सकता है और मेटल को भी ओके तो आप मेटल तो पता है आपको। Objects that are made of hard imperishable substances usually survive for a long time. That's obvious, okay, if you make something out of this thing, so yeah it will survive. मतलब आप कोई चीज़ हार्ड सरफेस से बना रहे हो मेटल भी हार्ड सरफेस होगा बोन भी है तो ये ज़्यादा दिन टिकेगी मुकाबले हमारे मनुस्क्रिप्ट के राइट तो इस तरीके से आप ये चैप्टर को मतलब डील कर रहे हैं हम। आपको अगर समझ में आ रहा है तो मुझे बताएँ कि आपको सच में भी समझ में आ रहा है या नहीं ओके फिर उसके बाद देखिए archaeologist also look for bones okay मतलब बोन्स यानी हड्डियों की बात कर रहे हैं of animals birds and fish तो आर्कियोलॉजिस्ट क्या करते हैं, जो हड्डियाँ है एनिमल्स की बर्ड्स की और फ़िश की, उसके हड्डियों को भी जाँच करते हैं to find out what people ate किस लिए? कि लोग क्या खाते थे in the past plant remain survive for more rarely okay जो प्लांट्स के रिमेन्स है, वो बहुत ही हार्डली सर्वाइव करते थे मतलब बहुत ही कम। If seeds of grain और pieces of wood seeds of grain यानी जो भी हमारे चावल के दाने समझ लीजिए वीट के दाने हैं, वो वाले पीसेस ऑफ़ वुड जो भी लकड़ी के टुकड़े हैं हैव बीन बर्नड ओके मतलब जल चुके थे। They survive in charred form charred form यानी जले हुए फॉर्म में, जिसे हम कोई चीज़ जला दे रहे हैं, जैसे हम लकड़ी को जला रहे तो कुछ दिनों के बाद जो आपको राख नज़र आएगी, जली हुई चीज़ आएगी, उसे हम चार्ड फॉर्म कहेंगे charred form do you think cloth is found frequently by archaeologist okay कि क्लोथ क्यों फ्रीक्वेंटली फाउंड थे बार बार मिल रहे थे okay historian that is scholar okay historian that is scholars who study the past often use the word source. मतलब जो भी हिस्टोरियन है स्कॉलर है वो सोर्स लफ्ज का इस्तेमाल करता है। किस लिए? To refer to the information found from manuscripts inscriptions and archaeology तो जो भी चीज़ें हमें इंफॉर्मेशन हासिल हो रही किससे? मनुस्क्रिप्ट से इंस्क्रिप्शन से और आर्कियोलॉजी से, उसके लिए वो सोर्स का इस्तेमाल कर रहा है। सोर्स यानी ज़रिए को कहेंगे हम। Once once sources are found एक बार सोर्स मिल जाते हैं तो learning about the past becomes an adventure अगर हमें सोर्स मिल गया तो पास्ट के बारे में जानना बहुत ही एडवेंचरस हो जाता है एडवेंचर हो जाता है। Okay as we reconstruct it bit by bit okay तो हम इसे आसा मतलब बिट बाय बिट कंस्ट्रक्ट करते हैं so historians and archaeologists are like detectives who use all these sources like clues to find about our past. तो ये बहुत आसान नहीं होता है कि ये सारी चीज़ें क्लूज के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। अगर कोई चीज़ खोद रहे हैं और उन्हें कोई चीज़ मिल जा रही है, समझे कोई मूर्ति मिली, कोई स्कल्पचर मिला तो वो उसे ध्यान में रखेंगे, उसकी डेंटिंग पेंटिंग करेंगे और क्या है उसका पता लगाएँगे, उसके ज़रिए कोई क्लू मिलता है तो वहाँ जाके और खोदेंगे, उसके ज़रिए मिलता है। इस तरीके से पास्ट को रिकलेक्ट करते हैं, रिकंस्ट्रक्ट करते हैं। ओके तो ये आसान नहीं है, बहुत ही दिमाग खराब होता होगा इसमें। ओके वन पास्ट और मेनी, मतलब एक एक हमारा पास्ट है, एक history है, बहुत सारी। Did you notice the title of this book our past? मतलब क्या आपने ये टाइटल का बुक का जो टाइटल है वो क्या नोटिस किया? अवर पास्ट यानी हमारे आ, क्या कि ज़माने जो गुजर चुके हैं ज़माने, इस तरीके से। कि मैं एग्जैक्ट वर्ड इस्तेमाल नहीं करता हूँ इंग्लिश पढ़ाते समय, क्योंकि मुझे पता है कि एग्जैक्ट वर्ड से आपको इंग्लिश ना समझ में आए। तो अगर मैं आपको बोलूँगा कि ज़माने माजी मतलब उर्दू में अगर बोलूँ तो मैं तो ये आपको याद मतलब समझ में ना आए, इसलिए मतलब कि जो ज़माना गुजर चुका है वो बहुत सारे या एक ही है सिर्फ इस तरीके से। We have use the word past in plural okay to draw अभी मैंने कहा था कि वुमन का प्लूरल क्या होता है? वुमेन होता है। तो इसी तरीके से पास्ट का प्लूरल उन्होंने क्या इस्तेमाल कर लिया यहाँ पे? पास्ट इस्तेमाल कर रहा है, यही बोलना चाह रहा है। Attention to the fact that the past was different for different groups of people. For example, the lives of herders or farmers were different from those of kings and queens. तो क्यों इस्तेमाल किया है कि आपको पता है कि जो मेरा पास्ट है वो आपके लिए अलग होगा और आपका पास्ट मेरे लिए अलग होगा। उसी तरीके से जो हर्डर्स थे, जो फार्मर्स थे, जो किसान थे, जो हर्डर्स थे, उनका पास्ट और किंग और क्वीन का पास्ट जो रानी राजा उनसे अलग होगा, बिल्कुल भी ओके, ऑब्वियस है। The lives of merchants were different from those of crafts person and so on. तो इस तरीके से इसलिए यहाँ पे हमने पास्ट का इस्तेमाल किया, पास्ट। सो यहाँ पे और देखिए, also as is true even today people follow different practices, customs, okay, in different parts of the country. For example, today most people living in the Andaman Islands get their own food by fishing. Okay, so यहाँ पे बताना क्या चाह रहा है कि हमारी भी आज भी कंट्री में कई लोग हैं जो कई कस्टम्स को फॉलो करते हैं और प्रैक्टिसेस को अपनाते हैं, मतलब फॉलो करते हैं और कस्टम फॉलो करते हैं। जैसे यहाँ पे अंडमान का आइलैंड का इसकी एग्जांपल लिया गया है कि वो अपने फूड के लिए फिशिंग करते हैं, ओके, और हंटिंग करते हैं, कलेक्टिंग फॉरेस्ट फूड, जो भी जंगल में चीज़ें मिलती है वो कलेक्ट करते हैं। By contrast most people living in cities depend on others for supply of food. लेकिन सिटी में क्या होता है कि आप डिलीवरी बॉय को कॉल करेंगे, वो आपको चीज़ें ला के देगा। Okay, differences such as they existed in the past as well. तो इस तरीके की चीज़ें पास्ट में भी हो सकती है, right. So okay, so besides, there is another kind of difference. We know a great deal about kings and battles they fought because they kept records of their victories. Generally, ordinary people such as hunters, hunters, fishing folk, folk यानी लोगों को ही कहते हैं यहाँ पे, gatherers, farmers और herders did not keep records of what they did. Okay, while archaeology helps us to find out about their lives, there is much that remains unknown. तो यहाँ पे क्या बोलना चाह रहा है कि जैसे अगर एक किंग है तो वो उसके पास तो सारे रिसोर्सेज हो गए, पैसा वगैरह होगा, लेकिन अगर हम किसान की बात करें, गैदरर्स की बात करें, जो फिशिंग फोक है, जो मछलियाँ पकड़ कर खाते हैं, बेचते हैं, उनके बारे में क्या क्या उन्होंने अपनी चीज़ें रिकॉर्ड की होगी या नहीं, ये किसी को नहीं पता, ये चीज़ें अननोन है। तो वो अपनी लाइफ किस तरीके से जीते थे किसी को नहीं पता। आज भी हम हमारी बात करें तो आज हमारे पास आ, हम चीज़ें किस तरीके से रिकॉर्ड कर सकते हैं। कोई कोई वीलॉग बना देगा, वीलॉगर जिसे कहते हैं, वो अपनी चीज़ें पोस्ट करेगा, कोई डायरी लिख सकता है, ओके, इस तरीके से कोई बुक लिख सकता है। लेकिन जो फेमस है उसकी चीज़ें हमें नज़र आएगी, जो लेकिन फेमस हुआ ही नहीं कभी तो उसकी चीज़ें हमें नज़र ही नहीं आएगी। तो इस तरीके से भी पहले के लोग भी थे जो फेमस, मतलब फेमस यानी अमीर नहीं थे, तो वो ज़्यादा गौर भी नहीं करते थे, अपने लिवलीहुड पर ध्यान देते थे। What do dates mean? Okay, जो तारीखें है, जो डेट है, वो उसका मतलब क्या है, डेट्स क्या इस्तेमाल किया गया, एक डेट नहीं, दो तीन डेट, चार पाँच, दस हज़ार, बीस हज़ार, इस तरीके से। अब if somebody asked you the date, you will probably mention the day month, year, 2000 and something. Okay, these years are counted from the date generally assigned to birth of the Jesus Christ. Okay, अगर आपको कोई डेट पूछता है तो आप किस तरीके से उसे जवाब दोगे? आप कहोगे कि डे कहेंगे, मंथ कहेंगे और ईयर कहेंगे, यानी दिन कहेंगे, महीना कहेंगे और साल कहेंगे, 2000 एंड समथिंग। ओके, इस तरीके से। तो ये जो हमारी डेट की जाती है तो हम किस तरीके से बर्थ ऑफ जीसस क्राइस्ट के बेस पर हम इसे डेट को डिनोट कर रहे हैं हमारे पास। Okay, the founder of the Christianity. So 2000 means 2000 years after the birth of Christ. Okay, जो जीसस क्राइस्ट है वो जब पैदा हुए थे तो जब से लेकर अभी तक हमारे पास क्या चल रहा है, 2000 अभी 23 चल रहा है, तो उन्हें पैदा होकर 2023 साल हो गए, तो इस तरीके से हम कंसिडर करते हैं। All dates before the birth of Christ are counted backwards, okay, and usually have the letters BC. अब इससे पहले का क्या होता है, पहले बिफोर क्राइस्ट होता था, okay, before Christ, before Christ. अभी इससे पहले के दौर को हम बीसी कहेंगे, यानी before Christ added on. And this book we will refer to the dates going back from the present using 2000 as our starting point. तो हम 2000 को, हम जो हमारा डेट है 2000 को एज ए स्टार्टिंग पॉइंट हम इस्तेमाल कर रहे हैं। Okay, we will refer to the dates going back from the present using 2000 और स्टार्टिंग पॉइंट, इस तरीके से इस्तेमाल किया सकते हैं। फिर है ओके, यहाँ पे छोटा सा एक कॉलम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेट के बारे में बताता है। BC stands for before Christ. You will sometimes find AD. Okay, AD भी आपको लिखा मिलता है before. Okay, dates, this stand for the Latin words Anno Domino, Anno Domini, meaning in the year of Lord, in the year of Lord. Okay, that is Christ. तो हम यहाँ पे क्राइस्ट की बात करें, जीसस क्राइस्ट की। So 2012 can also be written as AD 2012. Okay, ऐसा लिखा जा सकता है, बस इतना ही याद रखो, कोई पूछने वाला है नहीं, यूपीएससी में नहीं पूछा जाता है। Okay, so CE is used for AD and BCE instead of BC. Okay, so CE sometimes used as instead of AD and BCE. तो ये CE के इस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है AD और BC के बजाय, instead of BC, इस तरीके से। Okay, सही तो बोल रहा हूँ मैं। Sometimes CE is used instead of AD and BCE instead of BC. Okay, इस तरीके से। The letters CE stand for Common Era, BCE stand for Before Common Era. We use these terms because the Christian era is now used in most countries of the world. Okay, in India we began using this form of dating from about 200 years ago. बहुत सारे कंट्रीज में फॉलो होता है, इसलिए हम भी इसे फॉलो करते हैं और दो साल, दो सौ साल पहले हमारे से हमने भी इसे इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। Okay, and sometimes the letters BP meaning before present are use, इस तरीके से इसका भी इस्तेमाल करता है। Find find two dates mention on page 3, which set of letters would you use for that? Okay, तो आपको ढूंढना है, ये आपके लिए टास्क है और ये सारी चीज़ें दिया लिए कीवर्ड्स वगैरह। ओके, मैंने भी आपको ये बता दिया अलग से, मैंने अलग से नहीं पढ़ा था, मैं पढ़ते पढ़ते ही आपको सब बताया। ओके, सो ये सारी चीज़ें थी। अगर आपको वीडियो ज़र्रा सा भी पसंद आया तो मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि कितने टाइम से वीडियो देख रहे हैं आप, ओके तीस मिनट हो चुके हैं। अगर आपको सच में भी वीडियो पसंद आया, अगर अब तक भी आप देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मुझे इंस्पायर करें, ओके, मोटिवेट करें आगे वीडियो बनाने के लिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।